फटा फट से देखिए हम क्या सीख रहे हैं सर profit and loss बनाना profit and loss बनाने का मतलब सर क्या बना रहे हैं हम branch account बना रहे हैं branch account के अंदर क्या होता है सर इधर सारे assets लिखो उसका closing balance लिखो सारे assets का closing balance का मतलब एक assets ऐसा है जिसका account बनाना पड़ेगा और इसी तरीके से यहां से हमारा या तो profit निकल जाएगा या फिर loss निकल जाएगा फटाफट देखते हैं debtor account, debtor account क्या होता है कि हमारा debtor assets है तो 2 balance BD, buy balance CD, अगर debtor की बढ़ाने की बात करें तो 2 reason बढ़ने का है एक हमारा क्या होता है credit sales, दूसरा reason अभी देखते हैं घटने की reason क्या है, अगर आपको debtor से पैसे मिल गया, collection from debtor या फिर BR आपने किसी को दे दिया, तब भी घट जाएगा debtor, bad debt से भी घट जाएगा discount से भी घट जाएगा, return से भी घट जाएगा लेकिन अगर BR dishonored होगा, तो debtor क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा इसके अंदर एक बात मैंने बोला था, याद रखना है कि आपका जो भी debtor होता है उसके अंदर कभी भी provision for doubtful debts नहीं आता है, इस बात का आपको ध्यान रखना है इसके बाद जो हमने format देखा था, उस base पर एक question देख लेते हैं, फटा फट से, यह आपकी किताब का ही question है किताब का question जीर मुंगा बुक का, सवाल number one, इसको हम अभी करने वाले हैं, format फटा फट से देखिए, हम बना लेंगे अभी हमने देखा था, इसके अंदर भी दो पार्ट थे, at cost, at ip, आज at cost खतम कर लेंगे, कल at ip खतम हो जाएगा, पर सो स्टॉक डेटर खतम हो जाएगा, क्योंकि मैं regular class लूँगा चलिए sir, format मैं भी बना लेता हूँ, आप भी बना लीजिए, blank format sir, दो ही account तो बनने है एक बनना है, sir, branch account sir, ये कौन सा account बना रहे हो, branch account और एक बनाएंगे कौन सा account हाला कि देख लेते हैं, question में क्या requirement है कहता है, prepare हैदराबाद branch accounts, goods sent to branch account in the books of echo एक goods sent to branch भी बनाना है, तो इस वाले branch को मैं बाद में लूँगा अभी इस branch को ना मैं लेके नहीं चलूँगा, goods sent to branch तो इसको card देते हैं, ठीक है वो कुछ नहीं होता, बस लिखना होता है, अभी क्या बनाना है, सिर्फ हैदराबाद branch अब debtor account हमारा बनेगा या नहीं बनेगा, depends अगर दो बाते मिल जाए ना इस account question में, तो debtor account बनाने की जूरत नहीं है क्या क्या, एक collection from debtor और एक debtor का balance cd, ढूंडते हैं क्या collection from debtor गीवन है यहाँ पर, यह रहा, cash received from laser, इसी को तो बोलते हैं, collection from debtor, cash received from laser, इसको और थोड़ा बड़ा कर देते हैं आपके लिए अब ठीक है, चलिए सर यहाँ पर, अगर ध्यान दे, तो सर एक देखिए, यहाँ पर लिखा है ने, सर क्या collection from, किदर चला गया भाई, एक बात तो मिल गई, अब दूसरी चीज़ और डूंडनी है, क्या डूंडनी है सर, balance cd, यानि debtor का closing balance, क्या है हमारे पास, तो यहाँ closing balance में देखो, debtor का closing balance ऐसा मस समझना, कई बार question mark डाल देते हैं, यह, दोनों मिल गया, तो भई, आब हमें debtor account नहीं बनाना, तो अब हमारा सारा का सारा जो काम चलने वाला है, वो यहीं से चल ले जाए आएगा, branch account से, ठीक है ना, चलिए, फटा-फट से करते हैं अब हम, अब देखो, हमने सीख सबसे पहले क्या करते हैं, opening balance, पहले question पढ़ लेते हैं, क्या कह रहा है भाई, इतनी देर से यह, कहता है, पी एंड company चन्ने, send goods to branch हैदराबाद, चन्ने का एक head office है, और यह अपना भेशता कहां पे, हैदराबाद में समान बेचता है, the branch sell goods, cash and credit, भाईया, branch दोनों समान all the proceeds realized by the branch sent to head office, proceeds का मतलब होता है, जितना पैसा cash का आता है, branch के पास वो किसको भीज़ देता है, head office को, जब कभी भी branch head office को कुछ भी भीज़ता है, तो उसको क्या नाम से मैंने बोला था, remittance, उसको किस नाम से बोला था, remittance कहां आता है, debit में या credit में, credit में आएगा ठीक है इसके बाद कहता है, expense meet by head office, देखिए, specially line mention होगा, expense meet by head office, इसका मतलब सर, यहाँ पे सारे expenses आने वाले हैं, क्योंकि expense कौन दे रहा है, head office दे रहा है, petty expense which meet by the branch, कहता है भाया, petty expense तो branch ही देगा, head office, नहीं देगा, cash sent by head office against regard, लेकिन head office ने फिर भी कुछ खर्चेत के लिए पैस जर्नल, debtor, laser only, कहता है कि भाया, ब्रांच जो sales general है, debtor, laser only, यानि debtor system follow कर रहा है, कह रहा है, sales, journal और debtor, यानि ये system follow कर रहा है, the following list transaction between the head office and branch में कुछ हुआ 31 मार्च तक, कहता है सर, opening balance है, goods sent है, goods written by the branch, और credit sales, cash sales सारी चीज़े हैं, जो कि हम लिख लेते हैं, फटा-फट से, तो सर, सबसे पहले opening balance कहा आएगा, बताइए मैंने सिखाया आपको, two side में आ जाएगा, क्या लिखें, two balance, two balance BD, क्या क्या आएगा सर, सबसे पहले stock, stock के बाद debtor, सर, petty cash भी बताया था, अब फटा-फट amount लिख लेते हैं, 5, 35, 5, 35, तो देखो इतना आसान है न, और तो कु total कर लें, goods sent कहा हैगा, इधर ही आएगा, सर, goods sent इधर ही आजाएगा, goods sent कितने आ गए, फटा-फट देख के बताइए, यह रहा हमारा goods sent to branch, 40,000, इसके बाद आ जाते है, goods return by branch, अगर debtor return करता तो, तो debtor मैं, branch ने return किया, तो यहाँ आजाएगा, return, और सर, कितने का return, पच्चिस सो का, याद है ना आपको, इसके बाद आगे देखें, तो cash sales, तो by remittance, by remittance, sir sales, cash में कितने का, और कहता है, laser से collection, 33,000, तो sir, debtor से, 33,000, आगे कहता है, goods return by debtor, debtor ने return किया, तो कहां जाएगा, debtor account के अंदर, क्या बना रहे हैं, debtor account, नहीं बना रहे हैं, तो छोड़िए फिर इसको, यह मेरे किसी काम का नहीं है, discount allowed, कहां जाता है, discount allowed, debtor account में, क्या हम debtor account बना रहे हैं, नहीं बना रहे हैं, क्योंकि closing दे र debtor account में, हम बना रहे हैं, debtor account, branch expense meet by echo, देखो, साफ साफ कह दिया, 1500 रुपए, तो भाईया, expense यहां डालेंगे, और 1500 रुपए, लिख देंगे, बात ही खतम, 5000, 1500 है, यह है, salary and, एक मिनट, यह तो heading है, भाई, यह तो heading है, अब आगे कहता है, salary wages, सर, salary कितने का, 5000, और उसके बाद rent, कितने का, 3000, इसके बाद telephone, 1000, इसके बाद क्या कहता है, other expense, 1500, other expense, 1500, आगे कहता है, closing balance at branch, branch के कुछ closing balance है, तो यहां लिखते हैं, by closing, क्या क्या है, सर, stock, कितने का, 9,000, चेक कर यह, debtor भी होना चाहिए, debtor कितना है, 6000, पैटी cash भी होना चाहिए, 100 रुपए, बाद खतम, total कर लेते हैं, इसका पांच, तिन, आठ, इसका total कर लेते हैं, पांच, तिन, आठ, एक, 9, हाँ, यह रह गया, कहा है, अच्छा, यह रह गया 1200, कोई बात नहीं, 1200 रुपए यहां जाएगा, जब कभी भी हमें, है, head office भेजेगा ना, पैसा, तो हम यहां लिख लेगे, petty cash इस साइड में, petty cash, इसके उपर कहानी समझेगे ना, पाद में, कितने रुपए बेजा, हमें बोला, ले भाई, 1200 रुपए से खर्च कर दे, तो मैंने खर्च कर दिया, head office ने बेजा, तो मैंने यहां डाल दिया, इसके पीछे, actual logic क्या है, जब हम stock debtor system पहेंगे, तो समझ जाएंगे हम, वहाँ पे भी petty cash आएगा, लेकिन वहाँ दूसरे तरीके से आएगा, अब इधर आ जाते हैं, 9 और 6, 15,100, यही है ना, 15 और 33, 45, अब फटा फट टोटल करके profit बतातो, टोटल करिए, इधर का बताना, 15, यह टोटल, माइनस कर दो, अरे भाई, फटा फट माइनस करो, फूर्ती दिखाओ, आप क्या देख रहे हैं फोन में, कौन से कहान यह गए, कैल्कुलेटर अभी तक तो एक जवाब नहीं आया आपका, तो कौन से कैल्कुलेटर है, और कैल्कुलेटर फोन में किस ने बोला चलाने के लिए, अंसर चेक कर ले, किताब में, अगर यह आ रहे हैं तो ठीक नहीं तो दुबारा आपको कोई करना हुगा, ठीक है, समझ में आया क्या है, इसमें डेटर अकाउंट मैंने नहीं बनाया, लेकिन इतनी सारी जानकारी थी, जिसे मैंने छोड़ दिया, किसी को लगता है, सार यह डेटर में जाना चाहिए, तो आप एक बार इसको जब करेंगा ने दुबारा, तो डेटर अकाउंट बना लेना, कोई फरक नहीं पड़ता उसके इंदर, उसमें क्रेडिट सेल्स निकल जाएगा, टू साइड में और कुछ भी नहीं निकलेगा, क्लियर, एक और सवाल देखें, चलिए, गौतम ने भी जवाब दे दिया,